जैहिंद वनेवात्राम सात्यों कैसे हैं आप सबी लोग? उम्मीद करता हूँ सब भी अच्छे होगे सात्यों बात करते हैं प्रतितिन की तरह आज की CCS इनिवस्टी की अपडेट की और जो आप लोग मेरे से कमेंट बॉक्स में पूचन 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 है उसकी पूच रहे हैं कि क्या सरी जो डेट सीट है वो चेंज होगी जो प्राफेशनल कोर्स की डेट सीट आई है चाहिए वो आपका BBA है BCA है BALB है किसी भी कोर्स के लिए हैं तो जो आपके एक्जाम स्टार्ट होने हैं एक अगस्त या दो अगस्त से तो उसको लेकर बच्चे काभी ज़्यादा कंश्यूज हैं कि क्या वो डेट सीट कैंसल होगी तो साथियो आपकी जो डेट सीट है वो कैंसल होने के बहुत कम चांसे हैं यानि कि आप अपनी तयारी में लगे रहे हैं आपके एक्जाम जो डेट दी गई है उसी डेट पर कराए जाएंगे हो सकता है जैसे आपका किसी का 11 तारिक का एक्जाम रखा हुआ है या 9 तारिक का या 8 तारिक का रखा हुआ है उसकी डेट हो सकती है लेकिन बाकी जो एक् स्क्राइब कर लिएगा जिससे कि आपको उस वीडियो को नोटिफिकेशन मिल सके तो आपको परेशान होने की आवश्रक्ता नहीं है आप अपनी तयारी में लगे रही है इससे आगे बात करें बच्चे जो नए सत्र के जो एड्मिशन चल रहे हैं उसको लेकर चिंतित हैं कि होगे तो साथ ही जो आपकी मेरिटव लगेगी मानके चलेगा 10-15 अगस्त के आज पास ही रिज्टेशन स्टार्ट कराये जाएंगे लवी थ्रियर के लिए भी आपके मिड अगस्त के आज पास इर आपके रिश्टेशन स्टार्ट कराए जाएंगे तो LLP जो 3-year course है इससे आगे बात करें आज कुछ courses का result भी declare किया गया है result जो declare किया है वो किया गया है आपके जो campus के courses है यानि कि जैसे food and science का आपका result अभी जैसे ही result बाकि जो आपके final year वाले बच्चे है उनका result आएगा तो उसके लिए मैं वीडियो प्रूट करूँगा इसी चैनल पर उनको वेट करना होगा आपका result मानका चलिएगा 10-15 अगस्त के आसपास आने वाला है तो साथियो almost मैंने सबसारी चीज़ें आपको clear कर दी है यदि अभी भी आपको कोई doubt या question रहे गया है तो आप मैंने से comment box में पूछ सकते हैं मैं जितने जल से जल्द होगा उसका answer वीडियो बनाने की पूरी कोसिस करूँगा तो साथियो पसंद आई हो तो वीडियो को like कर कर दीजेगा और सेर भी कर दीजेगा चलिए साथ की मिलते हैं आप से नेक वीडियो में कुछ नई अपडेट के साथ तब तक के लिए जैन जै भरत